नमस्कार दोस्तों ग्यान छंटर चैनल में मैं बीपिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और आज हम सिलेक्शन करने वाले हैं कि सिंगल फैज सगमर्स इंडेक्शन मोटर हो या फिर आपका सिलिंग फैज मोटर के लिए कैपिसेटर का सिलेक्शन केसे करें जी हाँ हो या फिर सगमर्सिबल मोटर हो उसका कैपिसीटर का सिलेक्शन किस तरह से कर सकते हैं अगर उसका कैपिसीटर में वेल्यू आपको नहीं दिख रहे हैं पूरी तरह से जल गया खराब हो गया फिर घिस गया तो उसका कैपिसीटर की वेल्यू आप किस तरह से निकाल सकते हैं क हमें वोस्पावर से वोट निकालना पड़ता है और वोस्पावर 746 747 वोट पे एक वोस्पावर होता है आप हमें साथ यान रखिए 746 त्री फेज हो या सिंगल फेज हो यहां पे 746 मतलब वोस्पावर तो आपको सबसे पहले वोट चाहिए अगर एसपी में है एचपी में से वोट में आप कनवर्ट कर लीजिए यह मैंने आपको वेल्यू बचा दी दूसरा हमें चाहिए वोल्टेज तो वोल्टेज हमारे जन्रली 220 वोल्ट आता है हम बोलते हैं कि 250 वोल्ट 240 मगर आप देखेंगे चेक करेंगे तो 220 वोल्ट के असपास आ चलते हैं तो यहां पर आगे 80 पर्शन वो जो फ्रिक्वंसी है हम इंडिया में यूज करते हैं वो है 50 हज यानि कि 50 हज की फ्रिक्वंसी पर हम यहां पर इलेट्रिसिटी यूज करते हैं तो चलिए इतनी चीजे आपको चाहिए पहले हो गया आपका वोट दूसरा हो गया वोल्टेज तीसरा यहां पर आ गया इफिसेंसी और चोथा हो गया यहां पर फ्रिक्वंसी यह चीज कोमन रहती है फ्रिक्वंसी यह पचाहस हजी पूरी इंडिया में मिलेगी फिसेंसी जनरल हम 80 परसेंट ही लेते हैं और जो वोल्टेज है वो थोड़ा आप डाउन होग पास-पास निकलता है अब इसका फॉर्मूला क्या है यह रहा फॉर्मूला ठीक है और वोल्टेज स्क्वेड टू है यहां पर तो वोल्टेज दो बार हमें इंपूट करना है उसका मल्टिप्लाइफ फ्रिक्वंसी से तो चलिए इसका केल्कुलेशन करते हैं फटा-फट स यानि के वर्ट उसके साथ क्या आएगा इफिजेंसी कितना है 80% तो आपको यहां पर 80 इंपूट कर देना है उसके साथ 1000 यह वेल्यू आपको जोड़ देनी है एक अजार वाली यह तो हो गया इसका टोटल कितना आएगा हम लोग केल्कुलेशन कर लेते हैं और वो केल्कु एट शॉ спare no two partners लेहां बहुति यहां पे यह निकल किया यह फाइट यह फज। इसके हमने बस ऍष्ट करक कर लिया अब अभार यह वाल जेना है तो यहां पर व्लट इंवेड ले कि अब कि आएगा फ्रिक्वेंसी जो है हमारी 50 हर्च तो 50 अब इसकी वेल्यू भी निकाल लेते हैं चलिए तो इसकी वेल्यू जो निकल के आती है वह है टू फोर कि टू पॉर टाइम जीरो ठीक्या इसकी वेल्यू यहां पर निकल के आई है जो आपको स्क्रीन सोट में दे देता है अब हमें क्या करना है अब दोनों वेल्यू हमारे पास आ चुकी है अब हमें इसका टोटल निकालते है डिवाइट करके चलिए तो इस दोनों का कैल्कुलेशन वेल्यू हमारे पास है इसलिए बाकी का सब हटा दिया अब इसका टोटल क्या आता ह यहाँ पर है हमारे पास फर्स्ट जो वेल्यू आई है 5,9,6,8,1,2,3,4,10 ठीक है दूसरी वेल्यू जो निकल के आई है वो है 2,4,2,4,10 ओके यह दोनों वेल्यू हमने निकाल ली यह सब फेक्टर में से अब इसका टोटल निकालते हैं तो इसका टोटल यहाँ पर आया एमे में जो है 24,6,24 MFD टाल हमारे पास केपिसिटर अवेलेबल नहीं होगा तो यहाँ पर हम 25 MFD का केपिसिटर यूज कर सकते हैं स्टार्टिंग केपिसिटर जो है हमारा वन वस्पावर की मोटर के लिए इसी तरह से आप यहाँ पर वोट चेंज करके आप सिंगल फेज कोई भी मोटर का यहाँ पर केपिसिटर सेलेक्शन कर सकते हैं स्टीलिंग फेंड का करना है तो यहाँ पर 46 सटा दीजिए 70 कर दीजिए 70 कर दीजिए आपको डाइरेक्टी यहाँ पर वेल्यू आ जाएगी बिल्कुली सिंपल केलक्यूलेशन है कुछ नहीं यहीं वेल्यू आप सिंगल फैंचल के लिए कि समत मरसिंबल मोटर के लिए बिटल सेलेक्शन नकालते उसके वीदियो बनायती है रहापूरा केल्क्यूलेशन वीडियो वीडियो आपको जरुर से पसंद आया होगा अगरं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लैक करेंदे Nephi वीडियो टेकनोलोजी के बहुत चारे वीडियो आने वाली है जय हिन्द वंदे मातरव